नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, शुरुआत करते हैं आज के सुंदर दिन की ईश्वर के स्मरण और पंचांग के ज्ञान से, क्योंकि पंचांग का ज्ञान जहां आपके लौकिक कार्यों की सिद्धि की चाबी है, वहीं ईश्वर का स्मरण आपकी आत्मिक उन्नति का आधार है। पंचांग के अनुसार आज दिनांक है 15 जून सन 2024, विक्रम संवत 2081 चल रहा है। ज्येष्ठ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की नवमी है और आज का वार है शनिवार। आज उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है सुबह आठ बज के चौदह मिनट तक, उसके बाद में हस्त नक्षत्र रहेगा। योग व्यतिपात है शाम बाद आठ बज के नौ मिनट तक, उसके बाद में वरियान योग है। योग की दृष्टि से आध्यात्मिक दिन है, लौकिक दृष्टि से आज कोई अच्छा दिन नहीं है। करण बालव है दोपहर एक बज के इक्कीस मिनट तक, आगे कौलवकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के बत्तीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह नौ से दस बज के तीस मिनट के बीच है, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दिन में ग्यारह बज के उनसठ मिनट से दोपहर बारह बज के पचपन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, हालांकि चारों दुष्ट मुहूर्त सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे, फिर भी इन्हें समझिए और हमेशा टाल दीजिए। आज के दुष्ट मुहूर्त थे सुबह पाँच बज के बत्तीस मिनट, छह बज के सत्ताईस मिनट, छह बज के अट्ठाईस मिनट और सात बज के तेईस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पूर्व दिशा में, तो पहली कोशिश तो यही कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर बहुत जरूरी है, अनिवार्य रूप से आपको जाना है तो छोटा सा परिहार कर लीजिए। परिहार इस प्रकार है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा अदरक या उड़द के दाने खाइए और पहले पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए और फिर इस दिशा की यात्रा कीजिए। कार्य सिद्ध होंगे, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी कंपैरेटिवली आज के दिन का सबसे अच्छा समय, जिसमें अच्छे एफर्ट्स करेंगे अच्छे परिणाम मिलने के चांसेस बढ़े हुए हैं, वो है सुबह आठ से आठ पचपन के बीच और फिर दोपहर बारह बज के तीस मिनट से शाम पाँच बजे तक। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, यानी चंद्रमा बुध की राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज के दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले ननिहाल पक्ष रहेंगे लाभान्वित, वहीं वृष राशि वाले अपनी तेज बुद्धि सूझबूझ के लिए जो भी निर्णय लेंगे उससे बहुत आगे रहेंगे। मिथुन राशि वाले आज घर में हो रही कलह से अवसाद में आ सकते हैं। वहीं कर्क राशि वाले आज आत्मविश्वास से लबरेज रहेंगे, लेखक हैं, शिक्षक हैं या कलम से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा दिन है। सिंह राशि के लोग अपनी वाणी से करेंगे आज सबको प्रभावित। आपकी जो तार्किकता है, आपकी जो लॉजिकल बुद्धि है, वो सबको आज आपकी पहचान दिखाएगी। कन्या राशि वाले आज अपने लिए किसी ऐसे साथी की तलाश करेंगे जो उन्हें अच्छे से समझ सकें। तुला राशि वाले आज किसी बड़े निवेश से बचे, नहीं तो नुकसान हो सकता है। वहीं वृश्चिक राशि वाले आज किसी मनोकामना को पूरा होते हुए देखेंगे। तो धनु राशि वाले पाएंगे प्रमोशन और इंक्रीमेंट के चांसेस। मकर राशि वाले धार्मिक स्थान की यात्रा पे जा सकते हैं आज। वहीं कुंभ राशि वाले किसी विवाद से बचें, आपकी कही हुई कोई बात किसी को बहुत बुरी लग सकती है और जिसकी वजह से बड़ा विवाद संभव है। मीन राशि वाले आज पा सकते हैं पार्टनरशिप का, व्यापार का ऑफर।
तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, जिसके समुचित ज्ञान से आप अपने दिन भर में कब क्या करना चाहिए अच्छे से समझ जाएंगे। इससे क्या होगा कि गलतियां कम होगी और सटीक प्रयास ज़्यादा अच्छे होंगे, जिससे परिणाम अच्छे मिलते हैं। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो हमारी आपकी अंतर्दृष्टि प्रज्ञा को जागृत कर हमारे चरित्र और व्यक्तित्व को उन्नत कर देगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, दान का बहुत बड़ा महत्व है। दान और भगवान का नाम जप, इससे आप सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं, यहाँ तक कि ईश्वर को भी प्राप्त कर सकते हैं। इस पर शास्त्र बहुत ही सुंदर एक बात कहते हैं कि अल्पमति शितो क्षिप्तम वट बीजम प्रवर्धते, जल योगात यथा दानात पुण्य वृक्षोपि वर्धते। इसका अर्थ यह है कि जमीन पर डाला हुआ छोटा सा वट वृक्ष का बीज जैसे जल के योग से बढ़ता जाता है, ऐसे ही पुण्य वृक्ष भी दान से बढ़ता जाता है। इसलिए आइए समझते हैं कि किस माह, किस सनातन माह या हिंदू माह, किस माह में कौन सा दान करें जो श्रेष्ठ फल दे हमको। देखिए दर्शकों, चैत्र माह में भगवान के चित्र, पुस्तकें और वस्त्र दान करने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। वैशाख में मालपुआ गुलगुले का दान पुण्य जागृत करता है। ऐसे ही ज्येष्ठ मास में छाते का दान कामना पूर्ति कर देता है। आषाढ़ में चंदन और कपूर के दान से भाग्योदय निश्चित रूप से होता है, तो श्रावण में वस्त्र दान आपको उन्नति प्रदान करता है। भाद्रपद में गुड़ का दान स्वास्थ्य प्रदायक होता है। अश्विन में घी दान करने से रूप की तेज की प्राप्ति होती है। कार्तिक में दीप दान से ज्ञान उत्पन्न होता है। मार्ग शीर्ष में लवण दान से यानी नमक के दान से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। पौष में स्वर्ण दान से सर्वसिद्धि होती है। माघ में तिल दान से पाप कटते हैं और फागुन में प्रियंगु दान से प्रसिद्धि प्राप्त होती है। तो ये सारी चीजें समझिए, इस अनुसार दान कीजिए और अपने जीवन को बहुत सुंदर आप बना सकते हैं। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों से जिनसे हमें ईश्वर की सहायता मिलेगी, प्रेरणा मिलेगी, एक शक्ति स्रोत मिलेगा जो हमारे संकटों का नाश कर हमें जीवन में सफल बना देगा। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी लोग आज भगवान हनुमान जी को सवा पाँच किलो भुने हुए चने, इतना ही गुड़ भोग में अर्पित करें और ग्यारह ग्यारह पाठ हनुमान चालीसा के सुबह और रात्रि में कर लें। इस प्रसाद को बंदरों को खिलाएं, स्वयं भी खाएं। हनुमान जी की कृपा होगी, आने वाला पूरा वर्ष सुख शांति समृद्धि से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, बहुत दिनों से कोई कार्य अटक रहे हो आपके, जो भी प्रयास आप करते हैं उसमें कहीं ना कहीं समस्या आती है। किसी जॉब के लिए आप कोशिश कर रहे हैं, साक्षात्कार में जाना है या कोई बिजनेस डील के लिए कोशिश कर रहे हैं, उसमें भी कोई ना कोई विलंब हो रहा है, डिले हो रहा है, कहीं से कोई स्थिति ऐसी बन नहीं रही है जिससे आपको लगे कि हाँ जीवन एक सही गति से सही डायरेक्शन में जा रहा है। ऐसी स्थिति में आज आप हनुमान जी को प्रसन्न कीजिए और उनसे सफलता का आशीर्वाद मांगिए। बहुत सुंदर दिन है। इसके लिए क्या करना है कि हनुमान जी को सिंदूर घी का चोला चढ़ाइए, ग्यारह परिक्रमा हनुमान जी की कीजिए। श्री राम जय राम जय जय राम बिना गिने इस मंत्र का कुछ समय तक ध्यानपूर्वक जप कीजिए।
ये छोटा सा काम, इतना सा काम है कि आपको परिक्रमा करनी है, इस मंत्र का जप करना है, हनुमान जी की सेवा करनी है, पूरी तरीके से समस्या से आप बाहर आ जाएंगे। धीरे धीरे हनुमान जी की कृपा आपको अपने जीवन में महसूस होने लगेगी, अनुभव होने लगेगी और कैसे न जैसे आपको आगे से आगे ऐसी व्यवस्थाएं बनेगी जिससे कार्य सिद्ध होते रहें। ऐसे ही दर्शकों, आपको लगे कि भाग्य बिल्कुल बंद हो चुका है, कहीं से कोई स्थिति ऐसी बन नहीं रही है, आपको जहां भी आप कोशिश करते हैं वहां से आपको एक नेगेटिव अप्रोच मिलती है, नेगेटिव रिजल्ट मिलता है, भाग्य साथ नहीं देता है। लगता है कि जन्म पत्रिका भी बहुत बुरी चल रही है, कि राहु केतु शनि जैसे कोई ग्रह पीछे पड़ गए, पितृदोष हो गया है, या किसी ने कुछ कोई नेगेटिव एनर्जी कुछ कर दी है, कोई नज़र दोष लग गया है, ऐसी कोई भी स्थिति है तो आपको करना यह है कि तुलसी जी के 27 पत्तों पर केसर चंदन से राम लिखें, भगवान हनुमान जी को उनकी बनी हुई माला पहना दें, गुलाब की माला, पान इत्र अर्पित करें और मंदिर में बैठकर इस मंत्र का 30 मिनट बिना गिने जप करें। कुछ दिनों में कैसी भी विकट ग्रह पीड़ा हो, विपरीत समय चल रहा हो, सब कुछ आपके अनुकूल होने लगता है। थोड़े से दिन लगते हैं, पूरे श्रद्धा भाव से करें, जीवन में आनंद आना तय है। खास करके जब कुंडली के 3, 4 या 5 ग्रह खराब चल रहे हों और आप इतना पैसा भी नहीं खर्च कर सकते कि मंत्र जाप करवा लें, अनुष्ठान करवा लें या यज्ञ करवा लें, ऐसी स्थिति में उपाय रामबाण की तरह असर करता है। मंत्र जाप जो करना है बहुत ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: ओम ग्रह पीड़ा प्रणाशनाय श्री हनुमते नमः। ओम ग्रह पीड़ा प्रणाशनाय श्री हनुमते नमः। हनुमान जी कृपा होगी, सभी ग्रह ठीक चलने लग जाएंगे, प्रारब्ध कटने लग जाएगा, आगे से आगे आपके काम बनने लगेंगे, आर्थिक स्थिति आपकी सुधरने लगेगी और कोई नेगेटिव एनर्जी, नजर दोष आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा। ऐसे दर्शकों किसी बहुत ही विशेष मनोकामना सिद्धि के लिए या बहुत बड़े कार्य को अनुकूल करने के लिए या जीवन की उन्नति का प्रश्न जिस कार्य से जुड़ा हो, ऐसी कार्य सिद्धि के लिए आज आप एक विशिष्ट उपाय भी कर सकते हैं। करना यह है कि गणेश जी, हनुमान जी की पंचोपचार से पूजा करें, अपनी कार्य सिद्धि का आशीर्वाद मांगें और उस मंत्र का बिना गिने 20 से 25 मिनट जप आज से शुरू कर दें। बहुत ही शीघ्रता से आपको वो मार्ग मिल जाएगा जो आपके उस कार्य को सिद्ध कर सके, असफलता से बाहर निकाल के आपको सफलता की ओर सहजता से ले जाए। जो मंत्र जाप करना वो इस प्रकार है: ओम सर्व माया विभंजनाय कपिश्वराय नमः। ओम सर्व माया विभंजनाय कपिश्वराय नमः। इस अनुष्ठान के बाद आपको अपने आप अपनी मनोकामना पूर्ति का मार्ग मिलेगा, हनुमान जी की कृपा मिलेगी, असीम सामर्थ्य और शक्ति आपके साथ हमेशा बनी रहेगी, आगे से आगे आपको आपके मार्ग पे अग्रसर करेगी। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामना पूरी कर रहे हैं। बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक पायल जी की। 7 फरवरी 1999 का इनका जन्म है, सुबह छह बज के बत्तीस मिनट, अजमेर। विवाह कब होगा, ये इनका प्रश्न है। पायल जी, मकर लग्न, तुला राशि की पत्रिका आपकी, जिसमें सप्तमेश चंद्रमा पर शनि की दृष्टि है और सप्तम में राहु विद्यमान है। ऐसे में विलंब भी होगा, अड़चन भी आएगी, लेकिन गुरु की दृष्टि भी है सेवंथ हाउस पे, तो ये राहत मिल रही है। तो अक्टूबर 2025 से जून 2026 के बीच आपका विवाह हो जाएगा।
आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक गिरीश जी की 11 सितंबर 1988 का इनका जन्म है, सुबह ग्यारह बज के सैंतीस मिनट सीकर। प्रश्न है, जीवन में अशांति है, उपाय बताएं। गिरीश जी, जीवन में संघर्ष है, विपरीत परिस्थितियां हैं और उनसे उत्पन्न होने वाली निराशा है जो कि अशांति का कारण बनती है आपके। चतुर्थ भाव पीड़ित होने से आप हर छोटी सी बात को भारी बनाकर सोच विचार करने लगते हैं। भाग्य और देवी कृपा भी आपका साथ नहीं दे रही, तो आप शनि राहु की शांति करवाइए, चंद्र के साथ गुना जप करवाकर एक अच्छा सा मोती पहन लीजिए, आपको निश्चित रूप से आराम आएगा। आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक कौशल जी की 14 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी का जन्म है, दोपहर एक बज के अट्ठावन मिनट, जोधपुर। स्वास्थ्य समस्या बहुत रहती है, उपाय बताएं, इनका प्रश्न है। देखिए कौशल जी, आपका मीन लग्न है, मकर राशि है, लग्नेश गुरु नीच होने से अष्टम में मंगल केतु योग होने से आपको बीमारियां रहती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कम है और कमजोरी है, रक्त दोष है। आप गुरु और मंगल के साथ साथ गुना जप करवा लीजिए, एक मूंगा और पुखराज पहन लीजिए। इसके अलावा सुबह गुड़ और हल्दी खाना शुरू कीजिए, बहुत जल्दी आपको स्वास्थ्य लाभ भी होने लगेगा। तो दर्शकों, ये था आज का उपाय, aaj ka panchang और आज के विशिष्ट ज्ञान। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंद में होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि जब आप हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।